नमस्कार किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। आज नींबू की बात करते हैं कि इस माह आपके नींबू में क्या कार्य कर रहे हैं। किसान साथियों, <clears throat> मेरे जो नींबू के पेड़ हैं जो मैंने सितंबर 2020 में लगाए थे, अब लगभग ढाई वर्ष के हो चुके हैं और मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने इनमें क्या काम किए हैं। ये पांच वैरायटी हैं सीसीआरआई की, साई सरबती, फूले सरबती और बालाजी, एनआरसीसी सेवन और एनआरसीसी एट। ये देखिए मेरे पीछे जो नज़र आ रहे हैं, आइए इनका अवलोकन करते हैं और क्या कार्य किए हैं उनमें ये बताते हैं। ये देखिए, ये है पेड़। अगर इसे आप थोड़ा दूर से देखें तो इस पर कम पत्ते नज़र आ रहे हैं। इसका मुख्य कारण है कि उत्तर भारत में अधिक सर्दी से पत्ते गिर जाते हैं। अब चलिए इसे ध्यान से देखते हैं और अभी देखिए इसमें कितनी फुटान चल रही है। ये देखिए, हर जगह पर फुटान ही फुटान है। ये देखिए, अक्सर लोग मुझे फोटो भेजते रहते हैं कि मेरे पत्ते गिर गए, इनमें क्या करूं और ये पत्ते क्यों गिर रहे हैं। इसका मुख्य कारण होता है कि आपके जो पौधे होते हैं सर्दी में वैसे भी पत्ते हर साल गिरते हैं, पत्तों की उम्र एक साल होती है। तो उसके बाद में आप देखें कितनी अच्छी फुटान है। अब इनमें क्या कार्य है और मैंने क्या करवाया है, अभी एक दो पौधा और दिखाता हूं मैं आपको। ये देखिए, अगर आपको नजर आ रहा हो तो कितनी जबरदस्त फुटान है। मैंने कुछ भी नहीं किया पूरी सर्दियों, बस एक बार मैंने बोर्डो मिक्सचर का इसमें ड्रिंचिंग करवाई थी। ये देखिए, ये काफी बड़ा पौधा है जो मेरी छाती तक की हाइट का है। ये देखिए, और आज मैंने अभी इन पर ये बोर्डो पेंट कराया है। ये देखिए, अगर आप ये देख रहे होंगे कि इसकी ये कैनोपी की जो जगह है जहां पर ये पानी है, थोड़ी मिट्टी खुदी हुई है, यहां पर मैंने प्रति पौधा 10 किलो वर्मी कंपोस्ट, आधा किलो बोन मील और लगभग 250 ग्राम सागरिका और उसको कुछ वर्मी कंपोस्ट में मैंने ट्राइकोडर्मा, सुडोमोनास और माइकोराइजा को अलग से अलग अलग जग, तीन जगह पर इसको मल्टीप्लाई किया था और फिर उस खाद में मिला दिया था जितनी इन पौधों के लिए आवश्यकता थी। जैसे 45 पौधे हैं तो मुझे 450 किलोग्राम खाद चाहिए था। तो पहले मैंने लगभग आधा आधा क्विंटल में इसको 50-50 किलो में मल्टीप्लाई करा लिया, 150 किलो में, और बाकी जो है मैंने पूरे खाद में फिर इसको मिलवा दिया। उसके बाद इसमें चारों तरफ नाली बनवाई और नाली बनवाकर मैंने इसको इस नाली में दबवा दिया और फिर कवर करा दिया और फिर पानी दिया। अगर आप देखेंगे तो इसमें बहुत ज़बरदस्त फुटान आई हुई है। इसके बाद आपको क्या करना है कि <clears throat> कल मैं इसमें सीओसी 3 ग्राम प्रति लीटर का Spray कराऊंगा। ये एक फंगिसाइड है और फंगिसाइड जो जैसे ही पत्ते निकलते हैं उनमें करना बहुत आवश्यक है। इसमें आपको किसी भी इंसेक्टिसाइड को नहीं मिलाना है, केवल ये फंगिसाइड करना है। ये देखिए, तो जब फंगिसाइड को करेंगे उसके 3 दिन बाद इसमें आप कोई भी इंसेक्टिसाइड ले सकते हैं, जैसे डाईमेथियोट ले सकते हैं, आप लेंसर गोल्ड ले सकते हैं, प्रोफेक्ट सुपर ले सकते हैं, या नीम का तेल, नीम का तेल ले सकते हैं, नीम के तेल का Spray कर सकते हैं, बवेरिया बशियाना का Spray कर सकते हैं। तो उससे आपके जो कीट होंगे वो नए पत्तों की कीटों से रक्षा करेगा। ये देखिए कितना अच्छा पेड़ है। अभी मैं इसको 15 दिन बाद एक बार फिर आपको दिखाऊंगा और यही एक मुख्य कार्य है जो इस समय आपको करना है। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो सारे पौधे दिखाई देते हैं। ये मेरे कुछ पेड़ कुंभ काट के हैं जिन पर मैंने अभी थोड़ी कटिंग की है। ये इनमें पानी रह गया दो पेड़ों में, इसको मैं अभी करवाऊंगा। और ये पूरी लाइन आप देखिए इसमें। जब आप कोई इस प्रकार का कार्य करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि कोई पेड़ थोड़ा छोटा रह गया हो, कोई बड़ा रह गया हो, लेकिन अच्छी बात यह है कि इनमें से किसी भी मेरे पेड़ की अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि मोर्टेलिटी आई हो और सभी पेड़ अच्छे चल रहे हैं। हाँ, ये अवश्य है कि कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं। ये देखिए आप, तो किसान साथियों, अगर आपके पास भी ये बीजू पौधे हैं सीसीआरआई के, अगर इस प्रकार के पौधे हैं तो इस समय आप उनमें खाद डालिए। अब आप सोच रहे होंगे कि आप तो डीएपी, एसएसपी, यूरिया और पोटास भी बताते थे, मैग्नीशियम सल्फेट भी बताते थे। ये जो बोन मील है जो मैं प्रयोग कर रहा हूँ कोहिनूर का, ये इसमें लगभग सभी माइक्रोन्यूट्रेंट हैं और इसके बारे में एक विस्तृत वीडियो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसमें क्या-क्या तत्व मौजूद हैं। तो लगभग इसमें सभी माइक्रोन्यूट्रेंट हैं। हाँ, ये जो खाद है, जो केमिकल Fertilizer है, इसकी भी आवश्यकता होती है। ये मैं दूंगा जब बरसात का समय आएगा। जब बरसात का समय आएगा तो मैं उस टाइम दूंगा। और अगर आप ये कंपोस्ट खाद और जो मिश्रण मैंने बताया है इसमें और जो आपका, अ, केमिकल Fertilizer है इसमें एक माह का अंतर रखते हैं तो आप देखेंगे कि आपको रिजल्ट अलग ही मिलेंगे। ये मेरा बाग है जिसमें मैंने कटिंग कर अब बरसात की फसल की मैंने तैयारी की है। आप देखिए सभी पत्ते भी हटा दिए और इनमें भी इसी प्रकार मैंने खाद दिया है। जो बड़े पेड़ हैं उनमें 15 किलो दिया है और कोई भी मैंने केमिकल Fertilizer नहीं दिया है। केमिकल Fertilizer में जब फ्रूट सेट हो जाएगा तब दूंगा, अभी नहीं दूंगा। किसान साथियों, ये थी मेरी एक छोटी सी प्रस्तुति नींबू के पौधों की सुरक्षा के बारे में और उनमें क्या खाद पानी देना है। अगर आपके पौधे 2 वर्ष के हैं तो 5 किलो ही आपको वैसे वर्मी कंपोस्ट बहुत होगा, और अगर 4 वर्ष के हैं तो 10 किलो बहुत होगा, और अगर 4 वर्ष से बड़े हैं तो 15 किलो वर्मी कंपोस्ट डालिए, और या 10 किलो प्रति वर्ष के हिसाब से अच्छा गोबर का सड़ा हुआ खाद डालिए। वो खाद बहुत अच्छा होना चाहिए, गोबर को ढककर बनाया हुआ होना चाहिए। अगर वैसे ही कुर्डी का खाद डालोगे तो उसका कोई अधिक फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।